हाय एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस youtube Channel पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं steel authority of India limited की तरफ से आई रिक्वायरमेंट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, SAIL की तरफ से कुछ रिक्वायरमेंट निकल के आ चुकी है। हम इसी टॉपिक पर आज के वीडियो में बात करेंगे, आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और काम जो है पा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बड़ी खबर दे दूं कि Mining मेट फोरमैन की कोचिंग जो है अपना 7 सितंबर सन 2022 से स्टार्ट होने जा रही है। यह कोचिंग जो है ऑनलाइन के माध्यम से होगी। शाम को 6 बजे से 7:30 बजे तक ये लाइव क्लासेस होने वाली है। दोस्तों, अगर आप लोग ब्लास्टर मेट फोरमैन जीटी, एसएमसी या एफएमसी के नोट्स चाहते हैं या फिर आप लोग कोचिंग करना चाहते हैं तो मुझसे कांटेक्ट ज़रूर कीजिए। यह जो है डीजीएमएस एग्ज़ाम के लिए ये जो कोचिंग है वो कराई जा रही है। आप लोगों को बता दें कि आप लोग कांटेक्ट ज़रूर करें, मेरा नंबर आप लोगों के सामने दिखाई दे रहा है। दोस्तों, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, SAIL यानी कि steel authority of India limited की तरफ से यह रिक्वायरमेंट है, जिसमें दोस्तों assistant manager in safety E one grade के लिए 8 पोस्ट है। यह दोस्तों 8 पोस्ट काफ़ी होती है। इसके अलावा ऑपरेटर कम टेक्नीशियन के लिए 39 पोस्ट, Mining फोरमैन के लिए यहाँ पर 24 पोस्ट, सर्वेयर के लिए 5 पोस्ट। इसके अलावा जो है आपका Mining मेट एस वन के लिए इनके लिए लगभग जो है 55 पोस्ट पर रिक्वायरमेंट है। इनके अलावा हम लोग बात करें तो फायर ऑपरेटर के लिए 25 post, fireman cum fire engine driver के लिए जो है आपका लगभग 36 पोस्ट। इसके अलावा अटेंडेंट कम टेक्नीशियन इनके लिए जो है आपका 30 पोस्ट पर रिक्वायरमेंट, यानी कि अच्छी खासी रिक्वायरमेंट है सभी विभाग वालों के लिए। इनके अलावा एग्जीक्यूटिव की हम बात करें तो मैकेनिकल के लिए 15 सीटें हैं, मेटलर्जी के लिए आपका 15 सीट है, इलेक्ट्रिकल के लिए 40 सीट है, सिविल के लिए 5 सीट है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए 5 सीट रखी गई है। यहाँ पर जो है आपका टेक्नीशियन के लिए भी है, जिसमें फिटर, इलेक्ट्रीशियन, मैकेनिक के लिए जो है आपका 9, 10 और 12 सीट रखी गई है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की हम बात करें तो असिस्टेंट मैनेजर के लिए आपकी एज होना चाहिए 18 से 30 के बीच में, आपके पास बीटेक या बीई का जो है आपका इंजीनियरिंग में डिग्री होना चाहिए। इनके अलावा जो है ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ऑपरेटर के लिए जो है आपका 3 साल का डिप्लोमा लगेगा इंजीनियरिंग का, किसी भी सब्जेक्ट से किया हो आपने इंजीनियरिंग। इसके अलावा first class boiler attendant certificate भी चल सकता है। Mining फोरमैन के लिए 3 साल का आपका Mining का diploma plus 1 year experience metal mines का। सर्वेयर के लिए 3 साल का डिप्लोमा होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए मेटल माइंस का। इनके अलावा ऑपरेटर कम टेक्नीशियन एस थ्री के लिए जो है आपका मैट्रिकुलेशन पोस्ट से तीन साल का आपके पास जो है डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग होना चाहिए, किसी भी विभाग में चल जाएगा, जिसमें आपको हो सकता है mechanical, metallurgy, civil, electrical, electronics and जो है ई ई का होना चाहिए। इसके अलावा फायर ऑपरेटर के लिए जो है आपका तीन साल का fully diploma in engineering, fireman cum के लिए इनके लिए जो है आपका मोटर व्हीकल का लाइसेंस। नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट की हम बात करें तो इनको जो सैलरी मिलेगी, जैसे कि अपना हो गया mining foreman, surveyor, boiler operator, इनको जो है आपका लगभग thirty eight thousand nine hundred twenty rupees, mining mate के लिए लगभग थर्टी फाइव थाउजेंड। इनके अलावा जो है अलग अलग जैसे फायर ऑपरेटर हैं तो उनको अठारह हज़ार तीन सौ। इनके अलावा जो है आपका जो आईटीआई वाले हैं इनको पंद्रह हज़ार रुपये तक सैलरी मिल सकती है, यानी कि अच्छी खासी सैलरी है। मोड ऑफ सिलेक्शन की हम बात करें तो ऑनलाइन एक सीबीटी टेस्ट होगा आपका, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड जो है ऑनलाइन के माध्यम से पेपर होगा, जिसमें अटेंडेंट कम टेक्नीशियन एचएमवी, इसके अलावा फायरमैन कम के लिए जो है आपका टेक्निकल नॉलेज बीस का और ग्रेजुएट एप्टीट्यूड जो है अस्सी नंबर का। इनके अलावा अदर पोस्ट के लिए फिफ्टी फिफ्टी रहेगा, यानी कि फिफ्टी आपका एप्टीट्यूड रहने वाला है और फिफ्टी आपका जो है सब्जेक्ट से रिलेटेड रहेगा। एप्लीकेशन प्रोसेसिंग की हम बात करें तो असिस्टेंट मैनेजर के लिए सात सौ रुपये, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए, S T S C P W D के लिए जो है आपका दो सौ रुपये, ऑपरेटर कम के लिए जो है आपका पाँच सौ रुपये, Mining मेट अटेंडेंट ट्रेनिंग इनके लिए जो है आपका तीन सौ रुपये, एस टी एस सी वालों के लिए डेढ़ सौ और आपका जो है सौ रुपये फ़ीस लगने वाली है। फ़ीस आप नेट बैंकिंग के माध्यम से ऑनलाइन भी पेड कर सकते हैं। हाउ टू अप्लाई की बात करें तो W W W dot sail dot C O dot in पर जाना होगा, जिसके माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि आपके सामने ब्लू कलर का लिंक दिखाई दे रहा है, आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। इंपॉर्टेंट डेट की हम बात करें तो कल से फॉर्म अप्लाई हो जाएंगे, यानी कि 6 सितंबर 2022 से लेकर के आपका जो है 30 सितंबर 2022 तक, तीस नौ दो हज़ार बाईस तक आप फॉर्म को कभी भी अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो अच्छा लगता है, चैनल अच्छा लगता है तो चैनल को एक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thank you friend, thanks for watching this video.